Hello students, welcome to our online platform CBC SIKSHA. I am your tutor Riya Singla. So आज मैं आपको करवाने जा रही हूँ वर्ब की फर्स्ट क्लास, पर ये English Grammar की टोटल फिफ्टींथ क्लास है। जिन जिन बच्चों ने अभी तक मेरी क्लासेस नहीं देखी है वो जाके विजिट कीजिए CBC SIKSHA पे और आप देख सकते हैं, ठीक है। और मैं आपको एक बात कहना चाहती हूँ, प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखो। मैंने आज तक ये कभी नहीं बोला, बट आज बोलूँगी। क्यों? क्योंकि आज एट द एंड मैं आपके लिए कुछ सरप्राइज़ लेके आई हूँ वीडियो के एंड तक, जो आपको मिलेगा, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज की फर्स्ट क्लास वर्ब की। ये देखो क्या लिखा है मैंने, वर्ब बेसिक। मैंने आपको पहले ही कहा था फर्स्ट डे से मैं आपको कह रही हूँ, मैं आपको जो भी करवाऊंगी बेसिक से एडवांस तक जाएंगे। तो ये वर्ब जो है टू टाइप्स में डिवाइडेड होती है, एक तो बेसिक में और एक एडवांस में। इसलिए पहले हम बेसिक करेंगे, देन हम एडवांस पे जाएंगे। हर चीज़ मैंने आपको पहले बोला, मैं आपको पहले बेसिक चीज़ें समझाऊंगी। जब तक आपको बेसिक चीज़ें नहीं समझ में आएंगी मैं आपको एडवांस में नहीं लेके जाऊंगी, ठीक है। सो चलो हम स्टार्ट करते हैं हमारी आज की पहली class, verb basic. Okay, verb mostly क्या होती है? एक word that we use to refer an action. हमारे जो एक्शंस हम करते हैं, ये वाले नहीं कि जैसे लाइक एक्शन वो नहीं, जो हमारे एक्शन लाइक जैसे मैं पढ़ा रही हूँ, ठीक है। आगे एंड स्टेट्स ऑफ बीइंग, कि क्या हम कर रहे हैं, ठीक है। जैसे व्हाट थिंग्स डू, मतलब कोई एक्शन जैसे हम क्या कर रहे हैं, जैसे मैं पढ़ रहा रही हूँ या पढ़ रही हूँ, वो क्या है हमारे एक्शन, हाउ थिंग्स आर, कि चीज़ें कैसी हैं, ठीक है। वो सब कुछ किस में आएगा? वर्ब में आएगा। वर्ब का नॉर्मल हिंदी मतलब मैं बताती हूँ, जो आपके कार्य को दर्शाता है, जो आपके काम को दर्शाता है कि आप क्या काम कर रहे हो, क्या काम कर रहे हो। जैसे मैं कहूँ मैं, मैं खेल रही हूँ, प्लेइंग, खेल रही हूँ क्या है? I am playing. जैसे मैं प्ले कर रही हूँ, I am playing, मतलब प्लेइंग क्या है हमारा वर्ब है, ठीक है। और जो वर्ब को हम डूइंग वर्ड भी बोलते हैं, कि जो काम कर रहा होता है ना उसको क्या बोलते हैं? डूइंग वर्ड। अब कुछ ना कुछ कोई ना कोई कुछ ना कुछ बोलता है या करता ही रहता है, ठीक है, इसलिए आगे चलो verb, helping verb. Okay, verb की टू टाइप्स हैं, वर्ब की टू टाइप्स हैं, helping verb and main verb, ठीक है। हेल्पिंग वर्ब की भी आगे टू टाइप्स हैं, modals and primary auxiliary वर्ब, ठीक है। अब ये देखो जो हेल्पिंग वर्ब है हम उसका बाद में देखते हैं, पहले मेन वर्ब को देखते हैं। मेन वर्ब क्या है? मेन वर्ब क्या है? जो आपकी मेन वर्ब यूज हो रही है, जो आपका कार्य को बता रही है कि क्या कार्य हो रहा है। ये सबसे अच्छी एग्जाम्पल है मैंने अभी आपको दी है, जैसे आई एम प्लेइंग फुटबॉल, कि जैसे आई एम प्लेइंग फुटबॉल, ठीक है, आई एम प्लेइंग फुटबॉल, ठीक है। आई एम प्लेइंग क्या है? अब ये प्लेइंग क्या है? हमारी मेन वर्ब है कि एज अ ये मेन वर्ब का काम कर रही है, ठीक है स्टूडेंट्स। और ये एम क्या है? ये हमारा हेल्पिंग वर्ब का काम कर रहा है। जैसे मैंने आपको बताया था ना, इज, एम, आर हो गया, हैज एंड हैव हो गया, has, have, do, did, everything etcetera, वो हमारे क्या होते हैं? That is all are called helping verb, ठीक है। अब देखो मॉडल्स, कैन, कुड, मे, ये सब हम एज अ मॉडल्स ही यूज कर सकते हैं, एटसेट्रा। इनको हम सबको एज अ मॉडल्स ही यूज कर सकते हैं। बट जो जैसे used to, dare and need, हम इनको एज मॉडल्स, एज हम इसको मेन वर्ब भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। Modals can, could, may etcetera, ये मॉडल्स की को ही हम यूज कर सकते हैं। But use to, dare and need, इसको हम मॉडल्स के अलावा एज अ मेन वर्ब भी यूज कर सकते हैं। मॉडल्स हम इसको यूज करेंगे करेंगे, बट मेन वर्ब भी इसको यूज करेंगे हम, ठीक है। अब ये देखो जो प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब होती है, जैसे be, do, be, do, have, अब ये सब क्या है? हमारे हेल्पिंग वर्ब हैं। हम इनको हेल्पिंग वर्ब भी यूज कर सकते हैं, एज सिमिलर हम इसको मेन वर्ब भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे do you come here, do you want something, do you come here, ऐसे कोई सही सेंटेंस बनाती हूँ, do you want something, अब ये क्या है, डू हमारा एज अ मेन वर्ब भी यूज हो रहा है, ठीक है। डू हमारा क्या हो रहा है, हम उसको डू हैव को हम हेल्पिंग वर्ब के साथ साथ हम उसको मेन वर्ब भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। समझ में आई? वर्ब के बिना हम सेंटेंस तो बना ही नहीं सकते, मोस्ट सबसे बड़ी बात, ठीक है। अगर हमें पता ही नहीं हम कार्य क्या कर रहे हैं तो हम ब-, बताएँगे क्या किसी को, ठीक है। आगे चलते हैं, ऑक्सिलरी वर्ब। ऑक्सिलरी वर्ब देखो क्या होती है। An auxiliary verb helps the main full verb and is also called a helping verb. जो ऑक्सिलरी वर्ब होती है उसको हम हेल्पिंग वर्ब भी बोलते हैं। With auxiliary verbs you can write sentence in a different uh, different tenses, mood and और वॉइसेस. अगर हमें ऑक्सिलरी वर्ब को लिखना है तो हम उसको डिफरेंट टेंसेस में यूज करके लिख सकते हैं, ठीक है। डिफरेंट मूड में लिख सकते हैं कि जैसे मैं कहूँ अगर मैं हैप्पी हूँ तो मैं अपने जब मैं लिखूँगी वर्ड्स को तो मैं हैप्पीली मूड में लिख सकती हूँ, ठीक है। अगर मैं नाराज़ हूँ या गुस्से में हूँ तो मैं उसे इस हिसाब से लिख सकती हूँ, ठीक है। मेन इसका आगे देखो, ये, अ, इसके टाइप्स हैं ऑक्सिलरी वर्ब के, जैसे modal, modal auxiliary verbs. Modal कौन से कौन से होते हैं? Can, could, may, might, shall, will, would, should, must और टू। ये सब क्या है? ऑक्सिलरी वर्ब है, but it is also, it is use only helping verb. हम इसको सिर्फ एज अ हेल्पिंग वर्ब ही यूज कर सकते हैं। जैसे शी कैन रन फास्ट, ये सिर्फ एक मॉडल है, ये इसको हम सिर्फ एज अ हेल्पिंग वर्ब ही यूज करेंगे। मेन वर्ब कौन सी है? रन। मेन वर्ब कौन सी है? रन, ठीक है। ये चीज समझ में आई? ये सिर्फ मॉडल है। यू शुड स्टडी इंग्लिश, अब शुड क्या है? मॉडल। स्टडी क्या है? मेन वर्ब, ठीक है। ये क्लियर हुआ सबको? क्योंकि जो ये वर्ड्स इनको हम मॉडल्स हैं इनको ये हम सिर्फ एज अ हेल्पिंग वर्ब में यूज कर सकते हैं, हम इनको मेन वर्ब में नहीं यूज कर सकते, ठीक है। ये चीज क्लियर होगी सबको? आगे चलें, अब आएगा मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब। अब ये सेकंड पॉइंट है इसका, सेकंड रूल देखो इसका। After this word ought and used infinitive to और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इज यूज। अब मैंने पीछे देखो, मैंने अभी आपको करवाया था ना आउट टू, आउट टू। अब ये देखो इसके साथ टू लगा है, इसके इन्फिनेटिव के साथ टू लगेगा और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगेगी। इसकी एग्जांपल देखते हैं, जैसे we ought to respect our parent, इसके साथ टू लगा और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी। अब पूरे वर्ब में यही चलता रहेगा, वर्ब की first form, second form, third form कौन सी है, ठीक है। अब ये देखो ही यूज्ड टू कम, कम क्या है? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, यूज्ड क्या है? मॉडल है। अब यूज्ड टू को तो हम एज अ मेन वर्ब भी यूज कर सकते हैं, बट यहाँ पे है नहीं, बट वी यूज इट।
ठीक है, मतलब ऑट टू, ऑट के साथ और यूज्ड के साथ हम क्या यूज करते हैं, टू यूज करते हैं और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं। ठीक है, ये क्लियर हो गया। बहुत छोटी छोटी सी चीज़ें, बहुत बेसिक चीज़ें हैं। अगर मैं आपको एडवांस समझाने लग जाती तो आपको ये छोटी छोटी चीज़ें नहीं पता चलनी थी, इसीलिए स्पेशली मैं आपको बार बार, अ, ये चीज़ करवा रही हूँ और क्लियर करवा रही हूँ ताकि आपको समझ में आई चीज़ें। मैं आपको बहुत ज़्यादा लेंथी नहीं करवा रही, बहुत ज़्यादा खींच नहीं रही, बट आपको मैंने हर चीज़ का एक पैटर्न होता है करवाने का, तो मैं बस उसको फॉलो कर रही हूँ। ठीक है, आगे चलते हैं मार्जिनल ऑक्सिलरी वर्ब्स। ठीक है, अब use to, need, dare is a marginal auxiliary verbs. This modals are used as a main verb, need and dare and adjective used to in a sentence. अब मैंने आपको पहले एक ये चीज़ें समझा दी हैं कि बट इनको हम कौन सी, अ, वर्ब बोलते हैं, मार्जिनल। ठीक है, मार्जिनल बोलते हैं। यूज टू, नीड और डेयर, ये मॉडल्स जो हम मेन वर्ब में यूज कर सकते हैं। मेन वर्ब में हम need and mostly dare use कर सकते हैं। जो एडजेक्टिव में हम यूज कर सकते हैं उसको यूज टू में कर सकते हैं। जैसे I am use to sleeping late at night, ये एक आपकी हैबिट भी बता रहा है। ठीक है, अब ये एक चीज की विशेषता बता रहा है। I need you, मैं कहूँ मुझे तुम्हारी जरूरत है। अब नीड अब मेन वर्ब का काम कर रहा है यहाँ पे, जो नीड है वो आपका मेन वर्ब का काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है यहाँ पे, सॉरी, अब जो नीड है वो आपके मेन वर्ब का काम कर रहा है ना कि नहीं कर रहा, क्योंकि यहाँ पे तो कुछ है नहीं और नहीं है ना, और कोई और वर्ब तो नहीं लगी हुई, सिर्फ एक नीड लगा हुआ। तो ये नीड क्या है, एक मेन वर्ब का काम कर रहा है। ठीक है, और यूज टू क्या कर रहा है, मेन वर्ब का नहीं, एज एडजेक्टिव का काम कर रहा है। ठीक है, क्लियर हो गए ये सब कुछ चीजें सबको। अब यूज टू इसमें एडजेक्टिव है, क्योंकि पहले बताया मैंने आपको कि ये देखो लिखा हुआ है ना, यूज टू क्या है, एडजेक्टिव है। ठीक है, चलें आगे। अब ये देखो मॉडल्स, अब ये देखना आपने कितने तरह के मॉडल्स वर्ब होते हैं, जैसे can, could, may, might and must, shall and will, would, should, use to, ought to, dare and need. ठीक है, ये इतने के तो 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 टाइप्स ऑफ मॉडल्स हैं। हम थोड़े थोड़े करेंगे, एक बार में इकट्ठे नहीं करेंगे हम, ठीक है, ताकि आपको क्लियर हो जाए चीज़। ज़्यादा वो नहीं करेंगे हम, एक दिन में सारा कुछ आपको प्रेशराइज नहीं करवाऊंगी, धीरे धीरे चलेंगे, सब कुछ कम, अ, कंप्लीट करेंगे। ठीक है, कैन एंड कुड, अब ये देखो ध्यान से देखना, कैन और कुड कहाँ पे लगते हैं, क्योंकि ये चीज़ आपके वॉइस में, आपके English Grammar में हर जगह यूज होते हैं, ठीक है। ध्यान से देखो, can is use for ability, power, capacity, permission, theoretical possibility, friendly request. हम कैन को यहाँ यूज कर सकते हैं अगर कोई एबिलिटी की बात हो, कोई पावर की बात हो, कैपेबिलिटी की बात हो, सॉरी कैपेसिटी की बात हो, परमिशन लेनी हो, थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटी हो जहाँ पे, और फ्रेंडली रिक्वेस्ट करनी हो, मतलब कोई सी फ्रेंड से हमने रिक्वेस्ट करनी हो, कोई, अम, फ्रेंडली निवेदन करना हो जिससे, जिसे बोलते हैं, जैसे he can lift the box. Okay, he can lift the box. अब क्या है, वो उसके पार चेक करे कि क्या वो कि क्या वो लिफ्ट कर सकता है बॉक्स को। सो, क्या यहाँ पे क्या चेक हो रही है, इसकी पार, उसकी कैपेसिटी चेक हो रही है, ठीक है। अब ये देखो, यू कैन गो नाउ, अब उसने परमिशन दे दी कि तुम जा सकते हो, यू कैन गो नाउ, ठीक है। कैन आई हेल्प यू, अब ये उसने एक क्या ऑफर की है, एक, एक उसने क्या ऑफर की है, अब एक आ, मतलब एक परमिशन ही ऑफर की है कि क्या मतलब परमिशन मांगी, क्या कैन आई हेल्प यू, कि मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ, ठीक है। Everyone can make a mistake, अब हर कोई बंदा मिस्टेक करता ही है, तो ये क्या थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटी कि ये नेचुरली पॉसिबिलिटी है, है ना, कि ये है नहीं कि कोई बंदा ऐसा नहीं है दुनिया में कि जो गलती नहीं करता, मानना ना मानना उसके ऊपर होता है, पर ऐसा कोई इंसान नहीं है, कोई पर्सन नहीं है जो वो गलती कर ना करता हो, ठीक है। बट कईयों को अपना मतलब नहीं पता चलता कि हम गलती कर रहे हैं, तो ये थ्योरेटिकल थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटी है। Everyone can make a mistake. Okay, can I take your scooter. अब एक ये देखो, ये क्या है, फ्रेंडली पॉसिबल रिक्वेस्ट। एक बंदा किसी अपने फ्रेंड से मांग रहा है कि क्या मैं आ, वो आपकी स्कूटर ले सकता हूँ, ठीक है। Can I take your scooter, I will come in two minutes.
ये समझ में आया can I take your scooter वाला, कि क्या मैं तुम्हारी स्कूटर ले सकता हूँ, मतलब उसने एक रिक्वेस्ट की है। क्या की है? अपने फ्रेंड से रिक्वेस्ट की है। रिक्वेस्ट फ्रेंड से नहीं, किसी से भी कर सकते हैं हम, ठीक है, चाहे वो नेबर हो चाहे फैमिली हो, किसी से भी। ये चीज़ समझ में आ गई। अब आगे चलो, could is use for past ability. अब कुड हम कहाँ यूज करते हैं? जहाँ पे पास्ट की एबिलिटी के बारे में जानना हो, किसी के पार के बारे में जानना हो पर पास्ट की कैपेसिटी के बारे में जानना हो, रिमोट पॉसिबिलिटी के बारे में जानना हो कि रिमोट की रिमोट पॉसिबिलिटी क्या है, ठीक है। जैसे I could not come yesterday, कि मैं येस्टरडे नहीं आया था, ठीक है, पॉसिबिलिटी कि मैं I could not come yesterday, कि मैं नहीं आया था, ठीक है, पास्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। There could be a bomb under your, under your seat. अब ये क्या है, एक ये रिमोट पॉसिबिलिटी है कि there could be a bomb under seat, कि कई बार हम कहते हैं ना कि मे बी शायद अपने उसके बारे में बताओ कि नहीं, अगर बॉम्ब लगा हो कहीं पे तो हम कहते हैं ना कि मे बी शायद तुम्हारे, अ, सीट के नीचे बॉम्ब ना हो, मे बी तुम्हारे सीट के नीचे बॉम्ब ना हो। देयर कुड, वहाँ पे एक पॉसिबिलिटी होती है ना, उसको रिमोट पॉसिबिलिटी बोलते हैं। Could take, could I talk to Mrs Shukla, एक ये जैसे हम, अ, बात करते हैं, एक परमिशन लेते हैं ना, जैसे हम बातचीत करते हैं कि एक बंद, एक दू-, जैसे एक समझो पेरेंट या मदर फादर या एक पार्टनर्स आप अपने आप आपस में बात करते हैं तो उससे एक दूसरे से परमिशन लेते हैं कि मु-, जैसे सलाह लेते हैं, वैसे परमिशन नहीं सलाह करते हैं आपस में कि जैसे क्या मुझे ये करना चाहिए, क्या मुझे क-, क-, काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। वैसे ही जैसे could I talk to Mrs Shukla, mister Shukla, क्या मुझे मिस्टर शुक्ला से बात करनी चाहिए, वो चीज़ समझ में आई ये चीज़। कैन कुड का क्लियर हुआ आपको सबको कंसेप्ट? जिस बच्चे को नहीं कैन और कुड का कंसेप्ट क्लियर हुआ तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा, तो मैं आपको दोबारा भी समझा दूंगी। Okay, may, may is use for more possibility, optative sentence and request. जो ऑप्टेटिव सेंटेंस है मे भी मैंने आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में करवाया था, इसलिए मैं कह रही हूँ जो मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ एक बार इसको गो थ्रू जरूर हो ताकि आपको पता चले। ओके, पॉसिबिलिटी ज़्यादा पॉसिबिलिटी, मोर पॉसिबिलिटी इसलिए लिखा है क्योंकि हम मे, माइट और मस्ट कर रहे हैं। माइट में थोड़ी लेस पॉसिबिलिटी होती है as compare to may. May, it may rain tonight, may be शायद, आ, अब देखो बादलों को देख के कहते हैं ना हम शायद बारिश हो, तो मे का मतलब क्या होता है, शायद। अब कहते हैं ना maybe she is coming, maybe वो आएगी, ठीक है, मे बी शी इज कमिंग कि शायद वो आएगी, ठीक है। पॉसिबिलिटी होती है फिफ्टी परसेंट, मतलब सिक्सटी परसेंट पॉसिबिलिटी होती है, ठीक है। मे यू लिव लॉन्ग, ये ऑप्टेटिव ऑब्जेक्ट, अ, सेंटेंस है जिसमें हम किसी के लिए विश करते हैं उसकी लंबी उम्र के लिए, या प्रार्थना करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था the king may live long, the, uh, king, uh, जिसमें हम द किंग में, uh, बैटल, वो जीत जाए बैटल, ऐसा कुछ है ना, तो ये उसके ऑप्टेटिव, ऑप्टे, ऑप्टेटिव ऑब्जेक्ट है जिसमें हम विश की, उसके विश की, लाइक ऐसे उसकी विश करते हैं उसके लिए, ठीक है। May I come in sir, ठीक है। अब ये रिक्वेस्ट कर रहा है, जैसे may I come in sir, पहले हम छोटे थे कहते थे may I come in ma'am, may I come in sir, वो चीज़ हम परमिशन लेते थे, रिक्वेस्ट करते थे आने के लिए कि क्या मैं अंदर आ सकता हूँ या आ सकती हूँ, ठीक है। अब देखो आगे माइट, माइट एक लेस अपॉर्चुनिटी, लेस पॉसिबिलिटी होती है। लाइक देखो, she might pass the test but seeing his intelligence I don't have much hope. अब मैं कहूँ, अब जैसे हम पढ़ाते हैं बच्चों को, ठीक है, अगर एक हमें पता चलता है बच्चे की कितनी कैपेबिलिटी है कि वो इस चीज़ को कैच कर लेगा, ये उसके नंबर आ जाएँगे कि नहीं, तो ये वो चीज़ है। तो हम कहते हैं she might pass the test कि क्या वो पा, टेस्ट पास कर लेगा, बट जैसे उसकी इंटेलिजेंसी उसको देख के लगता तो नहीं है वो कुछ करेगा, वो चीज़, ठीक है। ये भाव को प्रकट करता है जैसे कि बट लेस पॉसिबिलिटी हो, होगी, ठीक है। ओके, मस्ट, मस्ट में मोर एंड मोर पॉसिबिलिटी होगी, मोर एंड मोर, सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी मस्ट में ही होती है, मोर एंड मोर पॉसिबिलिटी। इसका मतलब भी होता है जरूर, इसका मतलब क्या होता है जरूर, ठीक है। He goes to Dubai every month, he goes to Dubai Dubai every month, he must be very rich. कहते हैं वो दुबई जाता है हर मंथ, maybe he must be very rich, वो पक्का ना रिच होगा, वो जरूर ना रिच होगा, मतलब पूरी पॉसिबिलिटी है कि वो रिच ही होगा तभी वो दुबई जाता है, ठीक है। आगे भी समझाती हूँ। अब मस्ट यूज, देखो इसको कंपल्शन, इसको कम, कंपल्शन में भी हम यूज करते हैं, ठीक है, हम इसको एज अ कंपल्शन में भी यूज करते हैं, और फिक्स्ड डिटर्मिनेशन की जिसका डिटर्मिनेशन पूरा फिक्स्ड हो, पूरा फिक्स्ड डिटर्मिन हो, एंड ड्यूटी में, जैसे student must use a pencil to fill O M R sheets, कि अब ये कंपल्शन है, जैसे कंपल्सरी वर्ड नहीं होता वो, कि स्टूडेंट ने जरूर सिर्फ पेंसिल यूज करनी ओ एम आर मार्कशीट को कम, अ, उसको करने के लिए, फिल करने के लिए, मतलब जरूरी है ये, ठीक है। India must win the world cup, कि इंडिया को वर्ल्ड कप जरूर जीतना चाहिए, ठीक है। A soldier must fight for his country, जो सोल्जर है उसको अपनी कंट्री के लिए जरूर फाइट करना चाहिए। तो मस्ट का मतलब ही क्या होता है, जरूर। अब कैन का मतलब, कैन का भी देखें क्या होता है, कैन का होता है हो सकता, हो, हो सकता है, जैसे पंजाबी में सकदा, जैसे कैन आई हेल्प यू, क्या मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ? हाँ, सकता ही है इसका मतलब, पंजाबी च सकदा, ठीक है। मे का मतलब क्या होता है? शायद, वो बता दिया मैंने आपको। माइट का मतलब भी शायद, माइट का भी शायद होती है, मस्ट का जरूर होता है, ठीक है। शैल एंड विल, अब ये ध्यान से देखो, जिन्होंने तो फ्यूचर टेंस की देखी हुई है वो तो फटाफट से समझ जाएँगे कि हाँ कि शैल और विल कहाँ पे यूज होता है। देखो शैल, शैल कहाँ पे यूज होता है? Shall is use for the first person I and we, but in the future rest of the subject will is use. अब देखो शैल कहाँ पे यूज होता है? सिर्फ आई और वी के साथ, बाकी जो रेस्ट ऑफ द वो वर्ड्स होते हैं, सब्जेक्ट होते हैं फ्यूचर में, वो वहाँ पे क्या यूज होता है? विल। जैसे he will, she will, they will, हर जगह विल विल ही यूज होता है, सिर्फ आई और वी के साथ ही सिर्फ यूज क्या होता है? ओके, ठीक है, ये चीज समझ में आई। बट अब जो जैसे मॉडर्न इंग्लिश चल रही है ना, और जैसे मॉडर्न इंग्लिश चल रही है, हर व-, हर, अ, सब्जेक्ट के साथ फ्यूचर के हम विल यूज कर सकते हैं। जैसे I will, I will go, she will, we will go, हम यूज कर सकते हैं इन मॉडर्न इंग्लिश में। जो आज की इंग्लिश चल रही है वहाँ पे हम यूज करते हैं, बट सिर्फ जो इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं, क्वेश्चन मार्क वाले सेंटेंसेस होते हैं, उसमें हम आई और वी के साथ सिर्फ शैल ही यूज करेंगे, उसके साथ हम विल यूज नहीं कर सकते, ठीक है, उसके साथ हम विल यूज नहीं कर सकते, ठीक है, इंटेरोगेटिव सेंटेंस में, चाहे वो मॉडर्न इंग्लिश में हो, किसी में भी हो। क्लियर हुई ये चीज? जैसे I shall go to college tomorrow and he will come with me, ये एग्जाम्पल है उसकी, सिंपल आई के साथ शैल की। अब देखो शैल आई गो, ये, ये क्या है? Shall I go interrogative sentence है, ठीक है, इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। चलें आगे, अब ये नोट पढ़ो, we can use shall for second person subject like you. हम शैल को यू के साथ भी यूज कर सकते हैं, third person he she it they के साथ भी यूज कर सकते हैं। बट क्या होगा, कुछ डिमांड्स है उसके लिए, कहाँ कहाँ पे यूज कर सकते हैं हम उसको। अगर हमने किसी को कमांड देनी हो, किसी को प्रॉमिस करना हो, किसी को डराना हो, डिटर्मिनेशन की बात हो, कंपल्शन की बात हो, ठीक है, कंपल्सरी चीज़ को किसी को एडवाइस देनी हो, इन सेंटेंस के साथ हम वी कैन आल्सो यूज, अब हम इसके साथ जैसे शैल हम, अ, फ-, सेकंड और थर्ड पर्सन के साथ यूज कर सकते हैं, ऐसे ही हम विल को आई और वी के साथ, आई और वी के साथ यूज कर सकते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल देखो, you shall leave the room, you shall leave the room. अब यू के साथ हमने क्या यूज किया है, शैल यूज किया। अब तक हम क्या यूज कर रहे थे, विल यूज कर रहे थे। अभी भी बताया कि विल यूज करते हैं। फिर शैल क्यों लगा दिया, क्यों? क्योंकि उन्होंने एक कमांड दी है, उन्होंने एक कमांड दी है, इसलिए हम शैल लगा रहे हैं यू के साथ। ठीक है, you shall be rewarded and I will help you come. मैं तुम्हें, you shall be rewarded, I will help you, अब मैं तुम्हें रिवॉर्ड दूँगा और तुम्हारी हेल्प करूँगा, ये प्रॉमिस हो रहा है। आई के साथ विल लग गया, वैसे तो आई के साथ शे-, शैल लगता है, वी के साथ भी शैल लगता है। अब इन्होंने सेकंड पर्सन के साथ भी शैल लगाया और आई के साथ विल लगाया, ये एक प्रॉमिस की बात हो रही है। यहाँ पे क्या आ रहा है, एक प्रॉमिस की बात हो रही है। Trespasser shall be prosecuted and I will punish you, ये एक थ्रेट दिया दे रहे हैं, तो आई के साथ विल लग गया। और ट्रेसपासर में भी कोई थिंग है या कोई, अ, द-, अ, देखो प्लूरल है ये, ठीक है, मतलब ये थर्ड पर्सन है, ट्रेसपासर दे है, तो इसके साथ भी हमने शैल लगा दिया। ठीक है, ये चीज क्लियर हो गई कि compulsion, promise, threat, determine, advice, यहाँ पे सबके साथ हम यू के साथ शैल लगा सकते हैं, आई और वी के साथ विल लगा सकते हैं। ठीक है, देखो will is use for universal truth, habitual action, idioms and phrases. जो विल है हम उसको एक यूनिवर्सल ट्रूथ, जैसे यूनिवर्सल ट्रूथ कौन से होते हैं, जैसे कहूँ the earth is revolving around the sun, वो एक यूनिवर्सल ट्रूथ है कि जो अर्थ है कि वो रिवॉल्व करती है सन के अराउंड। ठीक है, हैबिचुअल एक्शंस जो हम डेली में एक्शंस करते हैं रूटीन में, ठीक है उसको, और इडियम्स एंड फ्रेजेस, जो इडियम्स और फ्रेजेस बने हुए हैं कहाँ, अ, मुझे इसका हिंदी मतलब नहीं पता, अब मुझे याद भी नहीं आ रहा। इडियम्स और फ्रेजेस के लिए हम भी हम विल का यूज़ कर सकते हैं। जैसे अभी आपको इसकी एग्जांपल दूंगी, जैसे he said that the sun is a star, he said that the sun is a star. अब यहाँ पे हमने एक चीज़ और, एक मिनट, हम आपको एक चीज़ बताती हैं, जैसे he hoped he will come. अब ये देखो, ये क्या है, वर्ब की सेकंड फॉर्म है, मतलब ये पास्ट की बात हो रही है, पास्ट की बात हो रही है। अब जहां पे आपको वर्ब की सेकंड फॉर्म मतलब पास्ट फॉर्मेशन दिखी तो उसके साथ हम विल नहीं लगाएंगे, उसके साथ हम विल नहीं लगाएंगे, उसके साथ हम क्या लगाएंगे, वुड, क्योंकि वुड हमारा पास्ट टेंस, हम पास्ट पॉसिबिलिटी के लिए हम वुड का यूज करते हैं। पास्ट पॉसिबिलिटी के लिए हम क्या यूज कर सकते हैं, वुड का यूज कर सकते हैं। ठीक है, चलें आगे। Okay, here is it your surprise. ये आपका सरप्राइज है जो मैं आपको देना चाहती थी। हम ये आपकी महा बिग सेल है जो टू डेज में, टू डेज की होगी। ये किस चीज़ की सेल है, कब लगेगी, वो मैं आपको अभी बताऊंगी। ठीक है, ये जो सेल है वो हमारे सारे ऑनलाइन, जो हम ऑनलाइन कोर्स होते हैं हमारे, उनकी सेल है। कोई भी ऑनलाइन कोर्स आप लेना चाहोगे तो वो आपको मिलेंगे अप टू 80% ऑफ पे। ठीक है, कोई भी ऑनलाइन कोर्स जो आप लेना चाहोगे, ठीक है, वो आपको अप टू 80% ऑफ पे मिलेंगे। टू डेज ये सेल चलेगी। ठीक है, टू डेज में आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं 9522295232 पे। और आप ये हमारी ऐप है CBC SIKSHA, इसको भी डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, पर आपको उससे पहले हम, अ, बात करके वो कोर्स सिलेक्ट करने पड़ेंगे, तो ही आप इस, अ, आप ऐप के ऊपर चल पाएंगे वो। ठीक है, ये, अ, ये चल, अ, आएगी कब, ये, अ, फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल आ जाएगी। अ, अप्रैल के फर्स्ट वीक में हम इस, अ, ये महासेल आ जाएगी। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बेनिफिट कीजिए, ताकि आप, आपका तो बेनिफिट हो ही हो और आपके फ्रेंड्स और नोन का भी, अ, बेनिफिट हो। ठीक है, ये फर्स्ट वीक तक आ जाएगी, अप्रैल के फर्स्ट वीक तक ही आपकी सेल लगेगी। अप टू 80% ऑफ पे सारे के सारे ऑनलाइन कोर्स आपको वहाँ पे मिलेंगे। ठीक है, तो प्लीज़ इसका बेनिफिट अच्छे से उठाएँ, ठीक है, क्योंकि अभी एग्जाम आ रहे हैं तो इसका बेनिफिट उठाएँ सब बच्चे, ठीक है। Okay, thank you, have a great day. I hope आपको सबको ये समझ में आया हो वर्ब। अब हमने सिर्फ, अ, will would, will would, may, might, must और कैन और कुड का, अ, मॉडल्स किए हैं, वर्ब की, अ, स्टार्टिंग की थी। अब आगे हम इसके जो रेस्ट ऑफ, अ, वर्ब रह गई है हम वो कंप्लीट करेंगे, फिर इसके हम एरर्स करेंगे, ठीक है। तब आपको वर्ब की बेसिक नॉलेज हो जाएगी, फिर हम उसके बाद वर्ब के एडवांस पे जाएँगे, ठीक है। Thank you students.